हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो सीमा कुकिंग जोन आज मैं बनाऊंगी सर्दियों के लिए खास मेज़दार इस हरी भरी ताजी मेथी की खस्ता और कुर्कुरी रेसिपी अभी तो हरी मेथी का मौसम भी है और बहुत अच्छे अच्छे मार्केट में मिलने में लग गए हैं तो इस मेथी का यूज़ करके में बहुत हेल्दी क्रणची किस्पी रेस्पी बनाने वाली हूँ क्योंकि यह अपने आपे बहुत ही पुछिटिफ होता है इस इतना स्वाजिस्ट पनाऊंगी ना कि मुझा स्वाथ तो बढ़ाए गही और इसके स्वाथ को तो आप भूल करना स्वाप तो इसको इसको बनाने के लिए मैंने बनेकम ने बनाने के लिए 2 mine lucky मैहा हूँ मैंने लिया हूँ इसको टोर्भा च्रिपिश मIm kap जाए नहीं चाहिए तो बस अब मैं इसको चलती हूँ बनाने के लिए बनाने के लिए मैंने गैस ओन करके पैन चड़ा दिया है इसे मैं एक चुड़ी चमच घी डालूगी जगह आप तेल में डाल सकते हैं गीजी के टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसी में मेती में ने पढ़ गया है और इसका टेस्ट भी अच्छा अबहर करके आएगा घी में बुलने से क्या है कि पता ही चलेगा मेथी के कड़वात है इसे कम हो जाएगी इसलिए इसके घी में बुलेंगे अब सब्सक्राइगा है कि किस तरीके से बनाया है कि बच्चों को दी अच्छा ला अगर टेस्टी तुलकर खानी कमन कर रहा है तो आप इसे बनाते हैं महिलों तक रिस्टोर करके भी रख सकते हैं कराब दिनी होगा जंदी है तो बस इस तरीके से बुलनेते हैं तो यह देखिए मेथी नरव हो गई है मेथी त्यार होगी बनने के लिए बस गैस को बन कर दे अगर चुटकी में इसमें डाल देती है एक चमज जिया डाल देती हूं हाफ चमज हल्डी डाल देती हूं दो चुटकी में इसमें हीं डाल दे रही हूं से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अब इसमें टेस्ट की कॉड़ी में तश्विनी लाल मिस्ट डाल देती हूं इस इसमें एक कटोरी ये गेहु काटा, आधा कटोरी में गेहु काटा और डाली हूँ, पुरा मिला कर गेहु काटा हो गया, अब मैं इसमें अधी कटोरी सूजी डाली हूँ, गेहु की जगर आप इसे पूरा मैदर से बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको तोला हेल्थी बना रही हू काली मिस्ट डाल देंगे इसमें जो मैंने सुजी डाला है वो पूरी चता से ऑप्शनल है आपको ना इक्षा हो अगर तो ना डाले लेकिन उसको डाले जिक है बहुत ही ख़स्ता कुकुरी बनेगी अपनी मत्री इसलिए मैंने इसको डाला है अब इसमें एक चमस सफेद तिल ढालेए गए जिसलिए ख़स्ते तील से झालेए से कष पेसे देखने में बहुत सुंदा लगता है और सब्स है शप्शेयों में आटब चाहिए के लिए एक चमची पीशीवी चीज़ी डाल देंगे इसके मीठा बिल्कुल नहीं होगा लिकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ दाएगा और मेथी मेने डाला है तो इस कड़वापन बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा तो सभी चीजों के अच्छे से मिक्स कर लेते है मोयाव खस्ता पन के लिए दो चमच घी हूं अब इसमे मिक्स करते हम अच्छे से गुथ लेंगे आटा को सबसे पहले ऐसी बिना पानी डाले हैं सभी चीजों को अच्छे से हाथों से मसल्मसल करके पिसको मिक्स कर लेंगे इसंशे की जो मैति की गुथली बनी हो गी जाएंगे तो इस तरीके से हाथों से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे पहले इसी की घी अच्छे से लग जाए सभी आटे में और इसकी एक मुठी बननी चाहिए तो परच लेगा कि मोयन एदम परफट डला हुआ है तो काफी खस्ता कुकुरी बनेगी है मटरी मोयन के लिए आप में अच्छी से लग गया है तो यह देखे जब मैं ऐसे मुठी बना रही हुए ना कितना अच्छा हुआ है मतलब कि मोयन एदम परफट बना हुआ है अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते है इसका आटा में गूत लेती हूँ और हम इसका आटा जो है ना बहुत सक्त चाहि हुआ है ना तो बहुत कड़ा है और ना ही बहुत सॉफ्ट है ऐसी चाहिए बस अब इससे ढख करके 10 निट के लिए छोड़ देते हैं जिससे की जो मैंने सूजी इसमें डाला है और बढ़ियां से फूल जाए बस अब इसको छोड़ देते हैं अब जब तक आटा रेस्ट ह तब तक मैं इसको अब जोड़ी बना लेती हूँ इसमें क्या है तीन चमच घी लेंगे अब तीन चमच आड़ा डाल देंगे अ तब एक गोल प्लाना है अब ज़़ी जेसा अब इससे चीजों को अच्छे सी मिक्स कर लेंगे गे अधा पेस्ट रत्याद हो जाना चाहिए यह देखिए आटा की जगा आप कॉंपलो भी ले सकते हैं अच्छे से इसको फेट लेंगे इसे कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए इसमें थोड़ा सा चाट मसाला मिला देते हैं इसे के टेस्ट इसका और भी अच्छा आएगा और सभी चीजों की अच्छे से मिक्स कारें च 10 लेट होके हैं माटा को देख लेते हैं रुड़ा सब ऌपस घीडा कर के इसको और घूत lik है अब इसके एक रोल बना लेते हैं जोड़ा सब कर लेंगे आफ दो मिको लेंगे बाकी को रख देते है अब इसको बेल लेंगे इससपर से नएगे आपतली सी dogs अजसे लिड या आप जो मेने less work नो इस इना ए आप य प्ला देंगे थोड़ा थोड़ा सा हातों से लेके प्ला देंगे जिससी सब्स कर अच्छे तरीक से फैल झाए sms इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब इसको हम तलेंगे तो इसकी एक प्रज्य है खुल जाएगी और काफी खसता और कुर्गणा बनेगा अब एक साइट का हम पहले दसे फोल्ड करेंगे उठा करके इस तरीके से प्रीज को इधर दूसरे साइट से फोल्ड करेंगे केरफली उठा करके इस तरीके से यहाँ पर भी लगा देंगे इसलिए को पर इसके पर सुखा आठा डस्ट करेंगे, फिर इधर साइट को उठा लेंगे, यह स्क्वायर में हमको बनाना है, फिर इधर से भी ऐसे कर लेंगे, यह दिखी पुरे स्क्वायर में बने गया, अब इसके पर हम आठा डस्ट करेंगे, और इसको अच्छे तरीके से इसी स्क् बार में बेल लेना है इस तरीके से तरीकरे से और बेल देखें इसको भी पतला और लंबा बेल लेंगे इस तरीके से बेल करके तियार हो गया है अब यह को दिदे हम लगा लेंगे लरी यानि की सांटा जो मैंने त्यार किया हुआ है गी और आटे का उसको लगा लेंगे सब तोरह फच्चे तरीके से इसके उपर भी सुखा आटा डस्ट करेंगे तोड़ा सा बस अब एक बार इसको साइड से करके बीचो बीच में लेकर के आएंगे इस तरीके से और इधर से भी इसको फोल्ड कर देंगे ऐसे को अब इसके ऑपर भी आटा डस्ट करके इसको अच्छे से बेल लेंगे इसको न्यूद क instruments करेंगे इसको क्या करेंगे बहुत जादा करना है इसको और बहुत ज्यादा पतला करना है इस तरीके से इसको कट कर लेंगे तो यह देखे इस तरीके से यह निकल रहा है यह ईसा बस सभी को ऐसी कट करके त्यार लेंगे तो इस साइट के तो थोड़े से अनीवन है इसको हम वाले आटेम मिला देंगे इसको फिर से बुन यूज़ कर लेंगे इसको एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं तो यह देखिए इस तरीके से मैं और बे त्यार कर लेती हूँ जो मैंने आटा रखा हुआ है तो यह देखिए मैंने सभी को बना करके त्यार कर लिया है अब जलते हैं इसको फ्राइ करने के लिए तेल काफी अच्छा गरम होना चाहिए इसमें मत्री डालेंगे तो फ्लेम को जब एक रखी अच्छा से शिख जाएगे तभी हम इसको पर्टेंगे इसे बनाना तो तेकान आपने बहुत ही आसान है आप सफर में बना करके ले जा सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगा बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं इसे बना करके आप महीनों स्टोर कर सक कोई गेश्ट आया तो आप दे सकते हैं एक तरफ सो जब इसे शिख जाएगा तो लटते पलटते हिरें इसे हम दोन तरफ से से शेक लेंगे हलका गोल्डें जब हो जागा तब इसे बहार निकालेंगे मौजा रेस बाहर निकालें नहीं करना है अगर आप चाय के शौकिन ह जब आता इस खरस्ता कुरकुरी मेथी नखीन मटरी का तो देखिए बढ़ियां गुर्डें ब्राउन करे इसमें आगे है अब मैं इस अब इसको निकाल लेती है वाव इसकी परत देखिए कितना अच्छा दिख रहा है यह जैसे जैसे यह ठंडा होगा बैसे यह और रिस् आ सकते हैं इसमें कोई मैदा नहीं है इसके पहले मैंने राउंड शेप की लेयर्ड मटरी को शेयर की हुई है उसको आप जोगो देखिए बहुत ही बढ़ियां स्नेक्स है यह आप इसे जोगो ट्राई करें तो यह देखिए खस्तेदार बड़तों वाली स्वादिस्ट हरी विभल चर्ट बन त्यार हुआ है यह देखिए यह देखिए कितना खस्ता बहुत है अच्छा बन करके त्यार हुआ तो आप भी से घर में जोगो बनाए और आपने प्यार पर Schulz करें हमें जोगो बताये गा किसी लगी कि है हुआ हुआ हु पार हुआ है झाल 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 झाल